नमस्कार स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं इंडिया 24-7 लाइफ टिवी आपके साथ मैं हूँ प्रतेक्षय वर्मा निर्वया क्या गुनागावरों की फांसी में बचे हैं मात्र 48 घंटे लेकिन अभी बहुत कुछ होना बाकी है द्यायाच का खारिज करने के राश्रपती के फैसले को चुनावती देने वाली जाच का खारिज हो जाने के बाद करीब 7 साल और डेड़ महीने बाद निर्वया के चार गुनागारों में से एक मुकेस की सारी लाइफ लाइन खत्म हो चुकी है फासी का इंतजार कर रहे निर्वया के चार गुनागारों में से एक मुकेस की फासी को लेकर अब कोई सक और सवाल नहीं बचा चारों में मुकेस पहला और इकलावता वो गुनागार है जिसकी फांसी के बीच आने वाली सारी कानूनी अर्चनी और रहम की फर्याद सब कुछ बुद्धवार को खत्म हो गया फांसी से बचने के लिए मुकेस के पास कोई कानूनी रास्ता नहीं बचा यानि अब उसके हिस्से में मुश्किल से 48 घंटे की सांसे बची है पर फांसी से पहले अगले 48 घंटों में अभी भी बहुत कुछ होना बाकि है बुद्धवार को सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये अदालत दय याजका खारिज करने के राश्ट्रपती के फैसले को चुनौती देने वाली याजका को खारिज करती है और इसके साथ ही करीब साथ साल और देड़ महिने के बाद निर्भया की चारों गुनागारों में से एक की तस्वीर अब बिलकूल साफ हो चुकी है पर सिर्फ फांसी की सवीर साफ हुई है फांसी के की तारीए कर तस्वीर अभी धुनली है और ये धुन्द इन तीनों की वजह से यानि अक्षय विनय और पंगन तो मुकेश की सारी लाइफ लाइफ लाइन खत्म दूसरी डेट वारेंट के हिसाब से फांसी की तारीफ अब भी एक फरवरी है यानि मुकेश की जिन्दगी और मौत के बीच सिर्फ 48 घंटे हैं इन 48 घंटों में क्या होगा? क्या मुकेश ते तारीक पर यानि एक फरवरी को अकेला फांसी के फंदे पर चड़ेगा? या फिर बाके तीन गुनागारों के बीच बची लाइफ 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 लाइन के अंजाम का इंतजार किया जाएगा? दिल्ली जेल मनुवल 1988 के हिसाब से किसी एक जुर्म के लिए अगर एक से ज़्यादा को मौत की सजा होती है तो उन सभी को एक साथ फांसी के फंदे पर लटकाया जाएगा? अलग अलग नहीं? अब अगर इस जेल मनुवल के हिसाब से चलें तो सारी लाइफ लाइफ लाइन खत्म होने के बावजूद मुकेस पवन विनय और अक्षे की बाकी बची लाइफ लाइफ लाइन के सहारी अपनी लाइफ कुछ और जी सकता है यानि जब तक पवन विनय और अक्षे का फैसला नहीं आ जाता तब तक मुकेस को एक फरवरी को फासी पर नहीं लगकाया जा सकता हाँ अगर सुप्रीम कोर्ट खास इस केस में अगले दो दिनों के अंदर कोई आदेश जारी कर दे तभी एक फरवरी को फासी मुमकिन हो सक होती है जिसके उमीद ना के बराबर है लेकिन इसमें कोई सक नहीं है कि निर्विया के चारों गुनागार पूरी प्लानिंग से कानून की कमजोरी का भरपूर फायदा उठा रहे हैं इसकी बांगी बुद्वार को एक बार फिर दिखी सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रप पिटिशन की इसी सुप्रीम कोट में सुनवाई होगी बहुत मुम्किन है कि आज ही हो जाए नहीं तो सुक्रवार क्योंकि शनिवार को तो वैसे भी फासी का ही दिन है तो उससे पहले फैसला जरूरी है वरना फासी नहीं हो सकती वैसे अक्षे की क्यूरेटी पिटिशन जैसे ही खारीज होगी उसी वक्त आपको एक नई खबर मिलेगी खबर ये कि अक्षे के बाद उसी सुप्रीम कोर्ट ने क्यूरेटी पिटिशन का हत्यार लेकर पवन जा पहुँचा क्योंकि पवन की क्यूरेटी पिटिशन भी काहसी की तारी को बार-बार टालने के लिए कि अप्षय और परवन की क्यूरेटीब पीटीशन खारिच हो जाए तो वह दोनों के पास अब धिध याजका का का दरवाजा लेकिन यह तीनों एक कर दर्वाजे में तभी दाखिल होंगे जब बाकी के सारी कानूनी दर्वाजे बंद हो जाएंगे पर क्या यह सब नया वारण जारी होना भी जरूरी है और वक्त है सिर्फ और सिर्फ 48 खंटे का इतना कुछ हुआ और आगे क्या होगा फिर दिखाएंगे आपको अगले एपिसोड में तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ नमस्कार